Hello Everyone, welcome to Electrical Engineering MCQs. आज के सेशन में हम लोग pgcil 2021 के लिए, जो कि आपके एग्जामिनेशन कुछ ही दिनों में होने वाले, उसके लिए जो हमने मॉडल क्वेश्चन पेपर सीरीज शुरू की थी उसका हम लोग पार्ट फोर डिस्कस करने वाले हैं। ये स्पेसिफिकली डिप्लोमा स्टूडेंट्स के लिए मैंने डिज़ाइन करके रखी है, जो नए पैटर्न के ऊपर एग्जामिनेशन में जो क्वेश्चंस पूछे जाने वाले मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस मैं आपको आज के सेशन में बताने वाला हूँ। ये आपको डिप्लोमा ट्रेनिंग इलेक्ट्रिकल के लिए काफ़ी ज़्यादा यूजफुल रहने वाले और बाकी के स्टूडेंट्स भी इसको अच्छी तरीके देख अच्छी तरीके से देख सकते हैं। सो गाइज, स्टार्ट करते हैं हमारी सीरीज़ को। कुछ इंपॉर्टेंट सेशन ऑलरेडी मैंने मार्क करके रखा हूँ pgcil diploma training electrical के लिए। जो भी स्टूडेंट्स का थर्टीन ऑफ अगस्त को पेपर है, वो स्टूडेंट्स को ये सारे इंपॉर्टेंट जो मैं आपको पोर्शंस बता रहा हूँ वो आपको देखने होंगे अच्छी तरीके से। देखिए, सबसे पहले तो आपको 2021 का जो नॉन टेक्निकल पोर्शंस के लिए आप गाइस प्रिपेयर करिएगा। एक सेशन आपको 50 क्वेश्चंस का कल अपलोड होने वाला है हमारे चैनल COACHIFY पे, जहाँ पे आपको जो नॉन टेक्निकल के 50 क्वेश्चंस रहते हैं, जहाँ पे आपको रीजनिंग, इंग्लिश और क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड के जो क्वेश्चंस रहते हैं वो इस साल किस तरीके से पूछे जाने वाले हैं उसके अकॉर्डिंग आपको एक मोस्ट एक्सपेक्टेड आपको एक सेशन मिल जाएगा, तो आपको उसके लिए बने रहे बने रहना होगा। क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड के जो 20 कुछ मॉडरेट क्वेश्चंस थे 2021 में जो पूछे गए थे, दिसंबर सेवनटीन ऑफ दिसंबर 2021 2020 में जो क्वेश्चन पूछे गए थे, इसका भी सेशन ऑलरेडी अपलोड कर चुका हूँ। ये सारे सेशंस में से अगर कोई भी सेशन आपने मिस किया होगा या फिर इसके पहले के जो हमने मॉडल क्वेश्चन पेपर सीरीज 2021 के तीनों भी सेशन अगर आपने नहीं देखे होंगे तो प्लीज़ जाके देखिएगा, काफ़ी ज़्यादा यूजफुल रहने वाला है। अलॉन्ग विद this आपके पास जिस तरीके से आपका टाइम मैनेज होता है, आपको इस मॉडल क्वेश्चन पेपर को भी देखना होगा जो 2021 में मैंने रिलीज़ की थी। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर अब I hope आपने देख लिया होगा, जिसमें हमने 120 क्वेश्चन है वो डिस्कस कर चुके थे जो 2020 में अभी रिसेंटली पूछे गए थे। इससे क्या होगा कि आपको अभी पता चल जाएगा कि किस तरीके से क्वेश्चंस अभी रिसेंटली दिसंबर में पूछे गए थे, तो आपका प्रिपरेशन स्ट्रेटेजी आप उसके अकॉर्डिंगली चेंज कर सकते हो गाइस, ठीक है। तो अभी हम लोग देखते हैं प्रीवियस सेशन का आंसर। प्रीवियस सेशन जो हमने गेटको 2021 के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट सुपर एमसीक्यूज का जो सीरीज था उसमें पार्ट टू में मैंने आपको एक क्वेश्चन पूछा था। हालांकि उसके बाद में हमने एच पी एस एस सी के previous year question, that means अभी एटीन्थ ऑफ जुलाई 2021 को जो क्वेश्चन पेपर हुआ था वो हमें हमीरपुर जेई का हमने कवर करा है, उसमें भी काफ़ी अच्छे ना क्वेश्चन हमें देखने को मिले थे। हालांकि वो सारे रिपीटेटिव है हमारे सेशंस में से, ठीक है। क्वेश्चन क्या था, which of the following alloy is made up of iron and carbon. Iron और कार्बन को मिलाते हुए कौन सा इसमें से अलॉय ये बनाया जाता है, तो वो है हमारा स्टील। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। और इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर दिया उन टॉप टेन स्टूडेंट्स के नाम है संदीप कुशवाहा, लालतेंदु चौहान, गौरव मौर्य, दर्शन पांडा, कृष्णा तरुणम बानो, सतीश कुमार, अरविंद कुमार, खलीफा आसिफ, रजत पांडे, प्रशांत। तो shout out to you guys, you the top ten student जिन्होंने इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट किया है। और अगर आप भी चाहते हो कि आपका नाम मैं मेरा नेक्स्ट सेशन में लूँ तो सेशन को एंड तक देखना होगा। सेशन के एंड में जो भी मैंने आपको क्वेश्चन मार्क किया उसका करेक्ट आंसर आपको हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करना होगा, ठीक है। जो भी टॉप टेन स्टूडेंट रहेंगे जो सबसे पहले हमें कमेंट बॉक्स में करेक्ट आंसर मार्क करेंगे, I will give you shout out on a next session. I have received around fifty plus correct answer, ठीक है, प्रीवियस सेशन में। तो आप इसकी बात की ध्यान रखिएगा, आपको एज अर्ली एज क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करना होगा, ठीक है।
गाइस मैं आपको एक बात और बताना चाहता हूँ, PGCIL के लिए मैंने एक सिंगल ऑल इंडिया लेवल का एक मॉक टेस्ट ऑलरेडी हमारे चैनल Electrical Engineering MCQs के जो Official Application है हमारा प्ले स्टोर पे अवेलेबल है। I hope अभी तक सारे स्टूडेंट उससे अवेयर होंगे। उसके लिए मैंने एक खुद मैंने बैठ के आपके लिए एक मॉक टेस्ट डिज़ाइन किया गया। ये आप सभी स्टूडेंट्स जाके अटैम्प्ट करिएगा, डेफिनेटली आपको इससे फ़ायदा होगा। इसमें आप देख सकते हो 120 क्वेश्चन है जो कि टेक्निकल के डिटेल एक्सप्लेनेशन के साथ में मैंने मेंशन किए, उसी के साथ 50 क्वेश्चंस नॉन टेक्निकल के भी, ऐसे मिलाते हुए 170 क्वेश्चंस की एक मॉक टेस्ट है। सिर्फ 15 रुपीज़ नॉमिनल जो एप्लीकेशन का चार्ज है वो आपको पे करना पड़ेगा, ठीक है। That means ये आप एक सिंगल मॉक टेस्ट अटेम्प्ट कर सकते हो, सिंगल अटेम्प्ट ही इसमें अवेलेबल है, तो आप अच्छी तरीके से इसको प्रिपेयर करके दीजिएगा गाइस। इसकी वैलिडिटी भी काफ़ी अच्छी है और ये सभी रीजन्स के लिए अप्लीकेबल है। अगर आप ये सेशन आगे चल के भी देखते हो तो उसके लिए भी अप्लीकेबल है। 15 रुपीज़ में एक सिंगल मॉक टेस्ट है, इसमें आपको 170 क्वेश्चन मिलेंगे। जो भी मैं आपको चार्ट्स वगैरह बताता हूँ वो भी मैंने वहाँ पर इंक्लूड करके रखे। हर एक क्वेश्चन का डिटेल सोल्यूशन है और आपको एक कॉन्फिडेंस आ जाएगा कि आप 2 आवर्स के अंदर कितने क्वेश्चंस आप अच्छी तरीके से अटेम्प्ट करते हो। और मैंने काफ़ी अच्छे लेवल ऑफ क्वेश्चंस इसमें एक सिंगल मॉक टेस्ट में इंक्लूड किए। आप जाइएगा उसमें अटेम्प्ट कीजिएगा और आपके जो भी अटेम्प्ट आते हैं और आपका जो भी स्कोर आता है हमें कमेंट बॉक्स में, इसी वीडियो के कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा, सो that हम लोग पता कर सके कि कितने सारे स्टूडेंट्स का क्या स्कोर आ रहा है करके। ये सारे उसके फीचर्स है। अगर इसके आपको लिंक चाहिए होंगी तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा, या फिर आप डायरेक्टली प्ले स्टोर पर सर्च कर सकते हो, गूगल प्ले स्टोर पर कि Electrical Engineering MCQs का ऐप है हमारा। हमने इसके ऊपर पी डी एफ्स और बाकी सारे भी चीज़ें धीरे धीरे अभी अपलोड कर रहे हैं। काफ़ी सारे फ्री ऑफ कॉस्ट जो पी डी एफ से मैंने वहाँ पे आपको प्रोवाइड करा दिया। सो गाइज इसको जाके अटेम्प्ट करिएगा ज़रूर, ठीक है। अभी अभी हम लोग हमारे पहले क्वेश्चन को देखते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन क्या है हमारा, a meter has a full scale angle of 90 degree at a current of 1 ampere. This meter has a perfect square law response. ठीक है, उस मीटर का रिस्पॉन्स क्या है, परफेक्ट लॉ स्क्वायर से वो उसका डिफ्लेक्शन है वो इंक्रीज हो रहा है, ठीक है, या इंक्रीज है फिर डिक्रीज हो रहा है, हम लोग कह सकते हैं। तो हमें क्वेश्चन में क्या पूछा गया, what is the current when deflection angle is 45 degree. Deflection angle 45 degree होने के बाद करंट कितना रहेगा हमें आपको बताया गया। ऐसा नहीं कि आपने डायरेक्टली 45 डिग्री पे हाफ कर दिया और हमने 0.5 आंसर मार्क कर दिया, तो ये गलत हो जाएगा इस। आपको पता है यहाँ पे जो करंट इंक्रीज हो रहा है थीटा, ठीक है, थीटा जो डिफ्लेक्ट हो रहा है वो स्क्वायर ऑफ करंट का रेशियो है हमारा, ठीक है। तो हम लोग इससे एक रेशियो बना सकते हैं कि जो हमारा थीटा वन पहले क्या था और थीटा टू बाद में क्या था, और I one पहला क्या और आई टू हमारा नेक्स्ट टाइम क्या रहेगा इसका स्क्वायर, ठीक है। इसमें हम लोग वैल्यू सब्स्टिट्यूट कर देते हैं। थीटा वन है हमारा 90 डिग्री अपॉन 45 डिग्री ये हमारा सेकंड थीटा है। इसी एंगल पे हमें करंट फाइंड आउट करना है, ठीक है। I one कितना है 1 एम्पियर और आई टू हमें निकालना है, इसका स्क्वायर करेंगे ये हो जाएगा टू ज़ा, ठीक है। तो यहाँ पे आई टू का जो वैल्यू आता है वो आता है zero point seven zero seven ampere, ठीक है। तो ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। इस क्वेश्चन को समझिएगा ज़रूर। इसमें क्या बोला गया कि जब हमारा डिफ्लेक्शन एंगल 45 डिग्री का होता है तो उस केस में करंट कितना रहेगा, तो आप ध्यान में रखना होगा वो 0.707 एम्पियर रहेगा। I hope आपको ये क्वेश्चन समझ में आया होगा। बढ़ते हैं अभी हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर है 2, ठीक है।
In a Scott connection if the turns ratio of a main transformer is K then the teaser transformer has a turns ratio of, ठीक है। क्वेश्चन में क्या पूछा गया, स्कॉट कनेक्शन की बात की गई। स्कॉट कनेक्शन हम लोग किसमें यूज़ करते हैं, ये हमारा इस तरीके से सर्किट है जिससे हम लोग टू फेज थ्री फेज से लेके टू फेज कन्वर्जन कर सकते हैं, ठीक है, या फिर वाइस वर्सा, तो टू फेज से लेके थ्री फेज या थ्री फेज से लेके टू फेज हम लोग कन्वर्ट कर सकते हैं। इसको हम लोग कहते हैं स्कॉट कनेक्शन या फिर स्कॉट टी कनेक्शन भी हम लोग उसको करते हैं, ठीक है। तो इस केस में जो टर्न्स रेशियो है इस मेन ट्रांसफार्मर का अगर के है तो हमारा टीजर ट्रांसफार्मर का जो टर्न्स रेशियो रहेगा वो क्या रहेगा, वो रहेगा हमारा under root three by two K. यही इसी रेशियो का फैक्टर कितना होता है गाइस, आपको पता है जीरो पॉइंट एट सिक्स सिक्स, ठीक है, जीरो पॉइंट एट सिक्स सेवन, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा, option B will be correct answer in this case. तो इस के इस टीजर ट्रांसफार्मर का टर्न्स रेशियो क्या रहेगा, root three by two K times, ठीक है, option B will be correct answer. Next question क्या है हमारे पास, क्वेश्चन नंबर है थ्री। एक स्टेशनरी अल्टरनेटर है, stationary alternator should not be connected to a live bus bar because of. एक हमारा स्टेशनरी अल्टरनेटर है, ठीक है, ये हमारा लाइव बस बार है मान लो, इसको हम लोग डायरेक्टली कनेक्ट नहीं कर सकते, इसका रीज़न क्या है, ये क्या हो जाएगा, एक शॉर्ट सर्किट हो जाएगा। अब क्यों शॉर्ट सर्किट हो जाए, देखिए क्या होता है गाइस, स्टेशनरी कंडीशन में, ठीक है, स्टेशनरी अल्टरनेटर है, उस केस में जो ईएमएफ इंड्यूस होता है वाइंडिंग में वो रहता है हमारा ज़ीरो, ओके। और इस कंडीशन में क्या होता है, जो हम लोग डायरेक्टली लाइव बस बार को ये अल्टरनेटर, स्टेशनरी अल्टरनेटर अगर हम लोग कनेक्ट कर देते तो यहाँ पे शॉर्ट सर्किट की संभावना भी वहाँ पे हो सकती है, और जिसके कारण आपको पता ही है वो क्यों हो सकता है, क्योंकि आर्मेचर रेजिस्टेंस जो है हमारा वो हमारा काफ़ी निग्लिजिबल रहता है, ये आपको ध्यान में रखना होगा, ठीक है। सो आपको ये सारी बातें ध्यान में रखनी होगी। अगर हम लोग स्टेशनरी अल्टरनेटर है डायरेक्टली लाइव बस बार को कनेक्ट कर करते हैं तो वो डायरेक्टली शॉर्ट सर्किट हो सकता है। और आपको कुछ सीक्वेंस आपको या फिर जो हम लोग पैरेलल कंडीशन में कुछ कुछ कंडीशंस आपको ध्यान में रखनी होती है कि हमारा फेज सीक्वेंस जो रहता है बस बार वोल्टेज का और इनकमिंग मशीन का वो भी हमारा सेम होना रहता है, और जो बस बार वोल्टेज और इनकमिंग मशीन्स के टर्मिनल वोल्टेज भी हमारे इन फेज होने रहते हैं, ठीक है। ये सारे कुछ और भी इसके डिफरेंट कंडीशन है जो कि आपको सेटिस्फाई करनी रहती है पैरेलल ऑपरेशन ऑफ अल्टरनेटर के लिए, तो ये आपको ध्यान में रखना होगा, ओके। तो ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा पास question number four, while conducting short circuit test on a transformer the following side is short circuited, ठीक है। कौन सी अगर हम लोग शॉर्ट सर्किट टेस्ट परफॉर्म करते हैं ट्रांसफार्मर के ऊपर तो कौन सी साइड हम लोग शॉर्ट सर्किट करते हैं, काफ़ी कॉमन सा क्वेश्चन है, आपको ये ध्यान में रखना होगा, ठीक है। तो हम लोग लो वोल्टेज साइड को, ठीक है, लो वोल्टेज साइड को शॉर्ट सर्किट करते हैं, ठीक है। That means short circuit test हम लोग किसके लिए परफॉर्म करते हैं ये तो आपको पहले पता होना चाहिए, वो हम लोग फुल लोड कॉपर लॉसेस को पता करने के लिए हम लोग करते हैं, ठीक है। तो इस केस में क्या करते हैं, ठीक है, जो इंस्ट्रूमेंट लगाते हैं, ठीक है, हम लोग इंस्ट्रूमेंट हाई वोल्टेज साइड पे प्लेस करते हैं और लो वोल्टेज साइड को हम लोग शॉर्ट सर्किट कर देते हैं, ठीक है। ये इसलिए रहता है कि रेटेड करंट जो है हाई वोल्टेज साइड में वो लोअर रहता है, ठीक है, at the low voltage side, और इसी कारण जो इकोनॉमिक्स है वो हम लोग उसमें यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो शॉर्ट सर्किट टेस्ट हम लोग mainly full load copper losses perform करने के लिए, पता करने के लिए यूज़ करते हैं, और ओपन सर्किट टेस्ट हम लोग कोर लॉसेस इसके लिए हम लोग इसको परफॉर्म करते हैं। और ओपन सर्किट टेस्ट हम लोग लो वोल्टेज साइड में परफॉर्म करते हैं और इस केस में हम लोग हाई वोल्टेज साइड को शॉर्ट सर्किट कर देते हैं, आपको ध्यान में रखना होगा, ठीक है। Option B will be correct answer in this case. Then there is a next question which is question number five, which is very important. Uh, two bulbs, one is a four, two fifty volt hundred watt and second is a two fifty volt twenty five watt are connected in a series. देखिए दो बल्ब है हमारे पास में, ठीक है, एक बल्ब का क्या रेटिंग है, हंड्रेड वाट का है ये, और इसका रेटिंग है two fifty volt, and second bulb is two fifty volt and wattage is twenty five watt. Okay, तो अगर हमने सीरीज में कनेक्ट कर दिया फोर फिफ्टी वोल्ट एसी के, फोर फोर्टी वोल्ट एसी, ठीक है, इसमें क्या पूछा गया, applied across the two bulb, which of the following will happen. तो इस कंडीशन में मैं आपको बताता हूँ, इस 25 वाट वाला बल्ब जो है वो हमारा बर्न आउट हो जाएगा हमारे, ठीक है, ये हम लोग कह सकते हैं फ्यूज़ हो जाएगा या फिर बर्न आउट हो जाएगा, चल जाएगा। इस केस को आप हम लोग इस तरीके से भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं। देखिए इस ये हमारे रेजिस्टेंसेज हो गए, इसके इंटरनल रेजिस्टेंसेस, ओके, ये हमने यहाँ पे कनेक्ट करके रखे इसके अक्रॉस में वोल्टेज, ठीक है, ये हो गया आपका आर वन और ये are to. हम लोग इसको वोल्टेज डिवीजन रूल से भी उसके अच्छे तरीके से समझ सकते हैं, ठीक है गाइस। अभी हमें आर वन रेजिस्टेंस निकालने के लिए हमको क्या करना पड़ेगा, ठीक है, वी वन का होल स्क्वायर अपॉन पी वन, ठीक है, वी वन का होल स्क्वायर कितना है, इसके अक्रॉस का वोल्टेज कितना है, ये कितना रेटेड वोल्टेज का स्क्वायर है, two fifty into two fifty upon P one, इसका रेटिंग कितना है, हंड्रेड है। तो आर वन का जो रेजिस्टेंस आता है हमारा वो आता है सिक्स ट्वेंटी फाइव। आप इसको करके देखिएगा, सिंपल है। आर वन का रेजिस्टेंस आता है हमारा सिक्स ट्वेंटी फाइव। उसी तरीके से हमारा are to का जो रेजिस्टेंस आता है we to square, ये हमारा वोल्टेज डिवीजन रूल नहीं है, मैं आपको डायरेक्टली बता रहा हूँ, बल्ब वन का इंटरनल रेजिस्टेंस हम लोग फाइंड आउट करिए, आर वन का वैल्यू निकालें वोल्टेज डिवीजन रूल से, तो हम लोग वोल्टेज निकालेंगे आगे, ठीक है। Are to का वैल्यू क्या आ जाएगा इस केस में, ठीक है, V two square upon P two, ठीक है, we to square हमारा टू फिफ्टी का होल स्क्वायर आ जाएगा और यहाँ पे पी टू का वैल्यू आता है ट्वेंटी फाइव। इस केस में are to का वैल्यू आता है, ठीक है, वो आता है हमारा ट्वेंटी फाइव हंड्रेड ओम्स, करेक्ट। अब इसको मैं यहाँ पे इरेज कर देता हूँ। अब थोड़ा सा इस चीज़ को समझिएगा जो स्टूडेंट्स नए हैं, फ्रेशर्स है, ठीक है, ओके। अब देखिएगा इस आर वन का वैल्यू आया हमारा six twenty five, six twenty five ohms का रेजिस्टेंस आया यहाँ पे, ठीक है, और इस रेजिस्टेंस का यहाँ पे वैल्यू कितना है ट्वेंटी फाइव हंड्रेड ओम्स, और इसको हमने यहाँ पे फोर फोर्टी वोल्ट्स के अक्रॉस में कनेक्ट करके रखा है। अब आप यहाँ पे सोचोगे कि यहाँ पे ट्वेंटी फाइव हंड्रेड वाट का जो है, ट्वेंटी फाइव हंड्रेड ओम्स का ये जो बल्ब है ये हमारा फ्यूज़ हो जाएगा, क्योंकि ये ट्वेंटी फाइव वाट का है। ठीक है, फ्यूज़ किस तरीके से होगा मैं आपको बताता हूँ। इसके अक्रॉस का वोल्टेज निकालने के लिए समझ लो we to हमें निकालना है, तो we to हम लोग वोल्टेज डिवीजन रूल से निकाल सकते हैं। ठीक है, इसके अक्रॉस का सप्लाई वोल्टेज कितना है फोर फोर्टी अप मल्टीप्लाइड बाय हमारा इसका रेजिस्टेंस कितना है twenty five hundred upon six twenty five R one plus R two twenty five hundred. इसको अगर आप सॉल्व कर लेते हो तो we to का जो वैल्यू आता है गाइस, आपको मैं आपको डायरेक्टली समझा देता हूँ, मैं आपको इसके बाद में शॉर्ट ट्रिक भी बताऊंगा इसका किस तरीके से। थ्री फिफ्टी टू वोल्ट, अभी आप देखिएगा थ्री फिफ्टी टू वोल्ट ये हमारा रेटेड वोल्टेज से ज़्यादा है कि नहीं, ठीक है, ये हमारा काफ़ी ज़्यादा है टू फिफ्टी वोल्ट रेटेड। इसी के कारण ये हमारा जो बल्ब है are to ये फ्यूज़ हो जाएगा इस कंडीशन में अगर हम लोग इस कॉम्बिनेशन में सीरीज़ में कनेक्ट करते हैं। तो यहाँ से आप एक चीज़ कंक्लूड कर सकते हैं, ऑप्शन सी तो हालांकि इसका करेक्ट आंसर है कि दोनों बल्ब अगर, ठीक है, एक सेम अगर हमने सीरीज़ में कनेक्ट करते हैं और एक बल्ब का जो रेटिंग है वो हमारा ज़्यादा है, ठीक है, दूसरे बल्ब का हमारा कम है, तो सिग्निफिकेंटली आप इस वोल्टेज डिवीजन रूल से निकाल सकते हैं, पता कर सकते हैं कि हमारा ट्वेंटी फाइव वाट वाला बल्ब इसको फ्यूज़ कर सकते हैं। इसके लिए मैंने आपको इल्यूमिनेशन या फिर लाइट बेस्ड जो एमसीक्यूज पूछे जाते हैं, इसी टाइप के जो क्वेश्चंस रहते हैं सीरीज पैरेलल कॉम्बिनेशन के, इसका एक स्पेशली सेशन मैंने बनाया और इसके ऊपर एक से दो क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट एग्जामिनेशन में पूछे थे। अगर आप स्टूडेंट्स ने किसी ने भी उसको नहीं देखा हुआ तो प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा, इस सेशन को पर्टिकुलर रिक्वेस्ट कीजिएगा, मैं आपको कमेंट बॉक्स में लिंक प्रोवाइड करा दूंगा सो that आप उसको जाके देख सकते हो गाइस। ठीक है, अभी हम लोग बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर है six, if repeated poles on a system lies on the imaginary axis the system will be what. अगर हमारे रिपीटेटिव पोल्स, ठीक है, कंट्रोल सिस्टम का क्वेश्चन है, इमेजिनरी एक्सिस पे लाई करते हैं तो हमारी सिस्टम जो है वो अनस्टेबल हो जाती है। इसके लिए आपको चार्ट में मेंशन कर रहा हूँ, अगर सारे रूट्स हमारे नेगेटिव रियल पार्ट पर रहते हैं तो वो एब्सोल्युटली स्टेबल रहता है। एक रूट है हमारा पॉजिटिव, ठीक है, at least one root with a positive real part, तो उस केस में हमारी एब्सोल्युटली अनस्टेबल सिस्टम रहती है। ठीक है, roots on J omega axis रहते हैं तो marginally stable, and repeated roots on J omega axis उस केस में एब्सोल्युटली अनस्टेबल सिस्टम हमारी रहती है। तो option D will be correct answer in this case. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा, question number seven, which of the following correctly represent the sequence of operation of isolator, circuit breaker and a earthing switch while opening a circuit. एक सर्किट को ओपन करने के लिए इसका क्या सीक्वेंस रहना चाहिए, ठीक है, ये हमें पूछा गया। तो इस केस में सबसे पहले तो हमें सर्किट ब्रेकर को ओपन करना पड़ेगा, उसके बाद में आइसोलेटर को ओपन करेंगे और अर्थिंग स्विच को क्लोज करेंगे। ये हमारा इंपॉर्टेंट से सीक्वेंस है गाइस। ठीक है, सर्किट ब्रेकर वो हमारा ट्रिप कर देते हैं सर्किट को, ठीक है, और वो ओपन करते हैं कॉन्टैक्ट ऑफ ब्रेकर के। उस केस में क्या होता है, फिजिकली हम लोग उसको देख नहीं सकते। आइसोलेटर का यही काम होता है कि सिस्टम को आइसोलेट कर देता है और इसी के बाद हम लोग अर्थिंग स्विच को डायरेक्टली कनेक्ट करते हैं सो that हमें एक्स्ट्रा प्रोडक्शन उसमें वहाँ पे मिल सके। तो ये सीक्वेंस आपको ध्यान में रखना होगा। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number eight, the fact that conductor carries a more current on a surface as compare to core is known as. काफ़ी सिंपल ये हमारा कंडीशन है, इसको हम लोग कहते हैं स्किन इफेक्ट। इसके कारण क्या होता है कि जो एसी करंट की टेंडेंसी क्या रहती है, ये मान लो हमारा कंडक्टर है क्रॉस सेक्शनल, तो जो करंट है ये इसके क्रॉस सेक्शन में आउटर पेरीफेरी जो है यहाँ पे इंस्टेड ऑफ यहाँ पे कोर यूज़ करने से बेटर ये हमारे आउटर सरफेस से कंडक्ट करना शुरू करते हैं, इसलिए हम लोग डिफरेंट स्टैंड्स को यूज़ करते हैं, ठीक है। इससे होता है क्या है कि यहाँ पे जो इनर पोर्शन है ये हमारा अनयूटिलाइज रह सकता है, यहाँ पे यूटिलाइजेशन कम हो जाता है इसके कारण, इस स्किन इफेक्ट के कारण, ठीक है। That means ये क्वेश्चन में ये पूछा गया है the conductor carries more current under surface as compare to the core. Core से ज़्यादा सरफेस के ऊपर से करंट फ्लो होना शुरू हो जाता है और ये सेंट्रल पोर्शन है अनयूटिलाइज रह जाता है, इसका यूटिलाइजेशन कम हो जाता है, तो इसी को हम लोग कहते हैं स्किन इफेक्ट, ठीक है। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। ये कौन से कंडीशन में रहता है, ये एसी के कंडीशन में रहता है। हालांकि डीसी में क्या होता है, जो इनर पोर्शन है ये हमारा यूटिलाइज होता है as compare to the outer. Next question is question number nine. A six pole twenty, uh, fifty hertz three phase induction motor is running at a nine fifty RPM and has a rotor copper losses of five kilowatt. The rotor input is what? ठीक है, इसके लिए आपको इसको शॉर्ट ट्रिक पता करनी होगी। P in रेस टू, मैंने आपको काफ़ी बार बताया, P C U raise to P G, इसका रेशियो क्या होता है वन बाय एस, ठीक है, या फिर डायरेक्टली कर सकते हैं one is to S is to one minus S, ठीक है, one is to S is to one minus S. इसके इस केस में क्या होता है, ये हमारा पावर इनपुट है, ये हमारे कॉपर लॉसेस है पी सी यू, और ये हमारा ग्रॉस पावर आउटपुट है, ठीक है। अभी हम लोग क्या करेंगे, सिंक्रोनस स्पीड को हमें निकालना पड़ेगा एन एस से फॉर्मूले से, वो होता है one twenty into F upon P, one twenty multiplied by frequency कितना है हमारा फिफ्टी हर्ट्ज है, अपॉन नंबर ऑफ पोल्स कितने हैं, नंबर ऑफ पोल्स हमेशा चार मत अज्यूम करना, एग्जामिनेशन में यही आपकी ट्रिक रहती है, यही पे आपकी गलती हो जाती है। यहाँ पे कौन सी गिवन है six, twenty into fifty thousand R P M हमारा सिंक्रोनस स्पीड आ जाएगा, ठीक है। और ये नाइन फिफ्टी आरपीएम पे रन हो रहा है, स्लिप हम लोग निकाल पाएंगे, ठीक है, जो कि आएगा हमारा फाइव परसेंट, ठीक है। किस तरीके से आएगा मैंने काफ़ी बार बताया था, फिफ्टी का डिफरेंस आ रहा है, synchronous speed is slip is what, difference between synchronous speed and rotor speed. इसका फॉर्मूला मैं आपको डायरेक्टली बताता हूँ। इसका डिफरेंस कितना आ रहा है, थाउजेंड सिंक्रोनस स्पीड आ रही है, नाइन फिफ्टी आरपीएम हमारी रोटर स्पीड आ रही है, फिफ्टी का डिफरेंस आ रहा है कितने पे, थाउजेंड पे, ठीक है। तो ये आता है हमारा जीरो पॉइंट जीरो फाइव, ये आ गया हमारा स्लिप का वैल्यू। इसको हाईलाइट करके रखता हूँ, ये आपको काम में आएगा, ठीक है। अब यहाँ पे पूछा क्या गया है, ठीक है, कि हमें कॉपर लॉसेस यहाँ पे गिवन है, ठीक है। तो हमारे रोटर के इनपुट क्या है, पी इन कितना होएगा ये हमें निकालना है। तो हमारे पास रेशियो ऐसे किस तरीके से निकालना है, देखिए पी इन हमारे पास निकालना है और पी सी यू हमारे पास गिवन है, तो रेशियो ऐसा लिख लेना P in upon P C U. मैं कलर चेंज कर देता हूँ सो that आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे ये रेशियो कितना है, वन इस टू एस है, करेक्ट, वन इस टू एस है। तो आपको रोटर इनपुट निकालना है पी इन, तो पी सी यू को यहाँ पे आप लेके जाओ, ठीक है। पी सी यू कितना है हमारा five hundred upon five kilo watt है, ठीक है। यहाँ पे फाइव किलो वाट का वैल्यू क्यों बना है, five kilo watt upon zero point zero five, ठीक है, तो इस केस में जो पी इन का वैल्यू आएगा that means power input to the rotor input, ठीक है, तो वो क्या आ जाएगा हमारा, ठीक है, five kilowatt upon zero point zero five will be hundred kilowatt, ठीक है, hundred kilowatt will be the rotor input, ठीक है, तो ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। अभी हम लोग बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, जो कि हमारा question number ten. The illumination is directly proportional to the cosine of the angle made by the normal to the illuminated surface with the direction of incident flux. ये स्टेटमेंट किससे एसोसिएटेड है? तो ये है लैम्बर्ट्स कोसाइन लॉ से रिलेटेड, जहाँ पे हमारे पास क्या गिवन रहता है, E is directly proportional to the I by I, that means illuminance intensity upon D square, ठीक है, स्टेटमेंट में भी वही बोला गया है, the illumination is directly proportional to the cosine angle made by the normal to the illuminated surface with the direction of incident flux above. Above statement is uh, associated with what? ठीक है, it is related to the Lambert's cosine law, okay, ठीक है। और ये जो मैंने अभी आपको गलती से आपको, आपको ये Lambert law of inverse square बता दिया था, तो ये आप अभी ये जो स्टेटमेंट है ये हालांकि ये तो लैम्बर्ट्स कोसाइन लॉ का है, बट मैं आपको लॉ ऑफ इनवर्स स्क्वायर भी बता देता हूँ। दैट इसके अकॉर्डिंग क्या होता है, illumination of a surface is inversely proportional to square of distance between surface and the light source, ठीक है, यहाँ पे बोला गया that means I bye जो मैंने आपको बताया था डी स्क्वायर, ये होता है हमारा, लिख देता हूँ हालांकि लॉ ऑफ इनवर्स स्क्वायर, हालांकि आपको मैं मुझे ये बताया ना थे कि आपको लॉ ऑफ इनवर्स स्क्वायर करके भी पूछ रहा था करके, बट यहाँ पे आपको लैम्बर्ट्स कोसाइन लॉ और इस लॉ ऑफ इनवर्स स्क्वायर में आपको ध्यान में रखना होगा दोनों भी चीज़ें, ओके, इंपॉर्टेंट है। Next question is question number eleven. In a nuclear power station the moderator is used to. Nuclear power station में हम लोग मॉडरेटर का इस्तेमाल किस लिए करते हैं? To reduce the speed of neutron. देखिए होता क्या है, और काफ़ी बार ऐसा क्वेश्चन पूछा जाता है कि मॉडरेटर किस चीज़ से बना रहता है, ठीक है। मॉडरेटर है हमारा, इसमें हम लोग heavy water, graphite, deuterium and paraffin हम लोग इस तरीके से इसको यूज़ करते हैं एज अ मॉडरेटर में, ठीक है। और ये हमारी फास्ट मूविंग सेकेंडरी न्यूट्रॉन को स्लो डाउन करने के लिए हम लोग इस मॉडरेटर का इस्तेमाल करते हैं in the nuclear power station. तो ध्यान में रखना होगा, to reduce the speed of neutron इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा, ठीक है। और ये प्रीवियस क्वेश्चन का भी आपको ध्यान में रखना होगा, ये illumination directly proportional to the cosine of angle made by the normal to the illuminated surface with the direction of incident flux, ये लैम्बर्ट्स कोसाइन लॉ का है। और इसके पहले का जो मैंने बताया था वो लॉ ऑफ इनवर्स स्क्वायर, उस केस में भी आपको ध्यान में रखना होगा। अभी मैं बार बार बता रहा हूँ, काफ़ी सारे स्टूडेंट को फिर दिक्कत जाएंगे इस केस में। आई बाय डी स्क्वायर, ये क्या है हमारा इल्यूमिनेशन, इल्यूमिनेंस है, आई क्या है हमारा ल्यूमिनस इंटेंसिटी है, और डी क्या है हमारा distance between surface and source, ठीक है, इसका होल स्क्वायर। ये ये थोड़ा डिफरेंट है, और ये जो है लैम्बर्ट्स कोसाइन लॉ ये डिफरेंट है, आपको दोनों भी ध्यान में रखना होगा, ठीक है। ये तो अभी हमने क्वेश्चन आंसर इसका देख लिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number twelve, the use of higher flux density in a transformer design is what. Flux density, देखिए डेंसिटी का मीनिंग क्या होता है, पॉपुलेशन डेंसिटी, अगर हम लोग ऐसा वर्ड लेते हैं, डेंस that means एक पर्टिकुलर एरिया में कितने डेंसिटी, कितने फ्लक्सेस है, उसी को हम लोग कहते हैं फ्लक्सेस की डेंसिटी। तो हायर फ्लक्स डेंसिटी में ट्रांसफार्मर डिजाइन में क्या हमें फ़ायदा मिलता है ये आपको बताना होगा, ठीक है।
सिंपल है गाइस। इसके कारण क्या होता है, पर केवीए हमारा वेट जो है ट्रांसफार्मर का वो रिड्यूस हो जाता है। होता क्या है, फाई इज इक्वल्स हम लोग क्या लिखते हैं, B, B into A. Flux phi, phi मतलब क्या है, फ्लक्स जिसको हम लोग वेबर में मेजर करते हैं। बी क्या है, फ्लक्स डेंसिटी, ये भी फॉर्मूला पूछा जाता है, वेबर पर मीटर स्क्वायर। और ए क्या होता है, एरिया ऑफ कोर, जिसको हम लोग मीटर स्क्वायर में मेजर करते हैं। देखिए अब ये जो एरिया ऑफ कोर है, ठीक है, एरिया ऑफ कोर है, ये हमारे इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है फ्लक्स डेंसिटी से, ठीक है। Phi by B is equals to A, that means area है ये फ्लक्स डेंसिटी से इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है, ठीक है। तो आप इससे ये जान सकते हो कि अगर हम लोग ट्रांसफार्मर का कोर, ठीक है, अगर हायर फ्लक्स डेंसिटी का बनाते हैं, ठीक है, तो हमें ज़्यादा फ्लक्सेस को एक्यूमुलेट कर पाएंगे इस पर्टिकुलर कोर में, और हमारा जो actual, KVA, that means actual जो वेट है वो हमारा रिड्यूस हो जाएगा पर केवीए। That means अगर हमने 50 केवीए का ट्रांसफार्मर है, ठीक है, इसमें हमारे फ्लक्स डेंसिटी कम है तो उस केस में हमारे उसको एक्यूमुलेट करने के लिए काफ़ी बड़ा कोर की डिज़ाइन लगेंगे। और सेम अगर हम लोग हायर फ्लक्स डेंसिटी का कोर यूज़ करते हैं तो उसमें हमारे वेट जो है ट्रांसफार्मर का वो हमारा रिड्यूस हो जाता है सिग्निफिकेंटली, हमारा उसका कॉस्टिंग भी रिड्यूस हो जाती है। तो इसका आपको ध्यान में रखना होगा, the use of higher flux density in a transformer design helps to reduce the weight of per KVA. Option A इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा, ठीक है। Next question is question number 13, an operational amplifier should preferably have. ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसके सारे मैं कंडीशंस आपको बता देता हूँ। ऑपरेशनल एम्पलीफायर का इनपुट आउटपुट इम्पीडेंस जो है वो हमारा लो होना चाहिए, ठीक है। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। ये सारे कैरेक्टरिस्टिक्स मैं आपको बताता हूँ। इसका इन्फानाइट लूप गेन होना चाहिए, इन्फानाइट इनपुट इंपिडेंस होना चाहिए, zero input current, zero input offset voltage, infinite bandwidth, infinite slew rate, ये स्ल्यू रेट पे भी क्वेश्चन डेफिनेटली पूछा जाता है, and zero output impedance, low output impedance होना चाहिए, ठीक है, यहाँ पे आपको मैंने मेंशन कर कर और infinite C M R R जो कि हम लोग इसको कहते हैं कॉमन मोड रिजेक्शन रेशियो ही होना चाहिए। और ये कैरेक्टरिस्टिक्स आपको अच्छे तरीके से ध्यान में रखने के इंपॉर्टेंट, ठीक है। Next question is question number 14, the relation between B and H in a magnetic circuit is given as. B और H में क्या डिफरेंस है आपको ये पता करना है, ठीक है। तो B is equal to होता है mu into H, okay. B is what, B is magnetic flux density, ठीक है। म्यू क्या हम लोग क्या कहते हैं उसको हम लोग कहते हैं relative permeability, and H is what, magnetic field strength, ठीक है। आपको ध्यान में रखना होगा। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है, B is equal to mu into H. Next question is question number 15, important question है। A parallel plate capacitor has an electrode area of 200 mm square with a spacing 0.1 mm between the electrodes. The dielectric between the plates is air with a permittivity of 8.85 into 10 to the power 12 minus 12 farad per meter. The in voltage applied across the capacitor plate is 100 volt. The stored energy in the capacitor is what? काफ़ी सिंपल सा क्वेश्चन है गाइस। इसके लिए आपको एक फॉर्मूला ध्यान में रखना होगा। स्टोर्ड एनर्जी के लिए हम लोग क्या लिखते हैं, E is equals to half C V square.
ठीक है। अब इसके लिए तो आपको सी का वैल्यू हमें फाइंड आउट करना पड़ेगा, जो हमें कैपेसिटेंस गिवन नहीं है। सी को हम लोग किस किस लिख सकते हैं, epsilon zero A by D. Epsilon zero का वैल्यू क्या है, eight point eight five into ten raised to power minus twelve into two hundred, ठीक है। टू हंड्रेड किसका एरिया है, एम एम स्क्वायर है, इसलिए हम लोग ten raised to power minus three से दो बार मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस सिक्स हमें लिखना पड़ेगा upon D. What is distance, point one metre, point one M M है, जीरो पॉइंट वन एम एम है, तो टेन मीटर में कन्वर्ट करने के लिए माइनस थ्री से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। इसको अगर आप सॉल्व कर लेते हो तो आपका वैल्यू आता है, ठीक है, around two two into eight point eight five something वगैरह आता है, ठीक है, two into eight point eight five to ten to power minus twelve farad आता है। मैं आपको डायरेक्टली वैल्यूज करता रहा हूँ, आप इसको सॉल्व भी कर सकते हो। हालांकि जो आपको एग्जामिनेशन में क्वेश्चन पूछा जाएगा वो आपको डायरेक्टली सिंप्लीफाई सिंप्लीफिकेशन बेस्ड रहेगा, ठीक है। तो आपको सी का तो वैल्यू पता चल गया, ठीक है। आपको इसको वोल्टेज स्क्वायर से मल्टीप्लाई करना है एनर्जी निकालने के लिए, और हाफ से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, ठीक है। डायरेक्टली मैं यहाँ पे कर देता हूँ half into two point two into two point eight point eight five into ten power minus twelve farad into hundred square. Hundred क्या है हमारा वोल्टेज का सोल स्क्वायर। इसको आप सॉल्व कर लेते हो तो आपको around eighty eight point five nano joule, ठीक है, नैनो जूल इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा, ठीक है, ऑप्शन डी जहाँ पे मेंशन किया गया। हालांकि थोड़ा सा मॉडरेट लेवल का क्वेश्चन है, बट आप इसको इस तरीके से भी ध्यान में रख सकते हो, ठीक है। डायरेक्टली कैपेसिटर की एनर्जी ना पूछे हुए आपको कैपेसिटर का भी वैल्यू काफ़ी कवर पूछा जा सकता है। Then there is the next question is which is question number 16. A three phase 3.3 kV 24 pole 50 hertz star connected induction motor has a slip ring rotor. The rotor resistance and rotor reactance per phase is 0 point, जिसमें R2 का वैल्यू कितना है 0.03 ohms and X2 का वैल्यू कितना है, ठीक है, वो है हमारा 0.5 ohms respectively. The maximum uh, speed at maximum torque is what? आपको पता है स्लिप का वैल्यू कितना रहता है at maximum torque is equals to R2 upon X2, ये आपको पता होगा एट मैक्सिमम टॉर्क कंडीशन में, ठीक है। तो हम लोग स्लिप का वैल्यू निकाल लेंगे मैक्सिमम कंडीशन में, ठीक है। Are to का वैल्यू कितना है zero point zero three and X two का वैल्यू कितना है zero point five which is around zero point zero six. ये हमारा zero point zero six slip का वैल्यू है। एन एस का हमें वैल्यू निकालना पड़ेगा, will be one twenty into F by P, जो क्या जाएगा हमारा वन ट्वेंटी इंटू फ्रीक्वेंसी कितना है हमारा फिफ्टी अपॉन पोल्स कितने नंबर ऑफ पोल्स, तो नंबर ऑफ पोल्स यहाँ पे ट्वेंटी फोर गिवन है, ठीक है, ट्वेंटी फोर, तो फाइव ज़ा five into fifty two fifty R P M हमारा सिंक्रोनस स्पीड आ जाएगा, ठीक है। सिंक्रोनस स्पीड आने के बाद में हम लोग directly the speed at a maximum torque is what, maximum torque पे स्पीड कितनी रहेगी हमें पूछा गया, that means rotor की स्पीड हमें फाइंड आउट करनी है। सिंक्रोनस स्पीड है two fifty, one minus zero point zero six से मल्टीप्लाई करते हैं, ठीक है, तो आ जाएगा two thirty five R P M, ठीक है। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। That means speed at maximum torque, maximum torque पे हमारी स्पीड रहेगी two thirty five R P M, revolution per minute जिसका फुल फॉर्म रहता है। काफ़ी का बार आपको आर पी एस में भी पूछा जाता है, रिवॉल्यूशन पर सेकंड। तो ये का आपको क्वेश्चन को अच्छी तरीके से पढ़ना होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number 17, identify the pair of indicating instrument which has a no controlling torque. कौन से हमारे इंस्ट्रूमेंट इंडिकेटिंग इंस्ट्रूमेंट में कोई भी कंट्रोलिंग टॉर्क नहीं रहता है, ऐसे आपको पेयर ढूंढनी है। तो आपको ध्यान में रखना होगा power factor meter and megger has a no controlling torque, उसके आपकी कैरेक्टरिस्टिक्स आपको पता ही है। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। Then there is a next question which is question number 18. A correctly adjusted single phase 240 induction motor induction watt hour meter has a meter constant of 600 revolution per kilowatt hour. The speed of a disc for a current of 10 ampere at a 0.8 lagging power factor is dash RPM. ठीक है, तो हमें क्या पूछा गया है, द स्पीड पूछी गई है, वो डिस्क की स्पीड पूछी गई है 10 एम्पियर के 0.8 लैगिंग पावर फैक्टर पे कितने आरपीएम पे वो रोटेट करेगी। तो उसके लिए तो हमें एनर्जी पर मिनट निकालना पड़ेगा गाइस, जो कि हम लोग निकालेंगे E is equals to 240 multiplied by 10 into point eight. Two forty क्या है हमारा वोल्टेज है, ठीक है, 10 क्या है हमारा करंट है और 0.8 जो है हमारा, ठीक है, अपॉन ई को हम लोग किलोवाट आवर में फाइंड आउट करने के लिए 1000 से डिवाइड करेंगे, ठीक है, इसको वन बाई सिक्सटी से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, ठीक है, जिसका वैल्यू आता है हमारा, ठीक है, ओके, तो इसका वैल्यू आता है zero point zero three two kilowatt hour, correct. Energy का, एनर्जी पर मिनट का वैल्यू आता है zero point zero three two kilowatt hour पर एनर्जी ये हो रही है, कंजम्पशन हो रहा है उसमें। तो स्पीड ऑफ डिस्क, ये डिस्क का जो है वो स्पीड कितना रहेगा हमें पूछा गया है। पुराने ज़माने में जो भी एनर्जी मीटर आता है जहाँ पे रोटेटिंग डिस्क रहती थी उसका ये क्वेश्चन है, ठीक है। तो ये हम लोग जितना एनर्जी सप्लाई कर रहे हैं पर मिनट में और मीटर कांस्टेंट से हमें इसको मल्टीप्लाई करना पड़ता है, ठीक है। इसका फॉर्मूला है मैं आपको डायरेक्टली यहाँ पे मेंशन करके रखता हूँ, जो कि मीटर कांस्टेंट किस में रहता है, रिवॉल्यूशन पर किलो वाट आवर से, ठीक है। मीटर कांस्टेंट यहाँ पे गिवन है 600 रिवॉल्यूशन पर किलो वाट आवर, तो हम लोग डायरेक्टली 0.032 से मल्टीप्लाई कर देंगे 600 से, ठीक है। Then we will get 19.2 RPM as a speed of the disc, that means 19.2 revolution पर मिनट ये डिस्क रोटेट कर रही है। अगर आप इतना एनर्जी मान लो आपके पास जो इक्विपमेंट है घर के लगा होगा वो 10 एम्पियर का करंट ले रहा है, पॉइंट एट लैगिंग पावर फैक्टर पे और 240 वोल्टेज का उसका रेटिंग है, ठीक है। तो जो जिस मीटर से जिस, अ, रेट जिस स्पीड से आपका मीटर घूमेगा या फिर हम लोग कह सकते हैं उसकी जो डिस्क है वो रोटेट करेंगे, वो रोटेट करेंगे 19.2 रिवॉल्यूशन पर मिनट से, ठीक है। Option D will be correct answer in this case, ठीक है। Then there is a next question which is question number 19. A moving coil ammeter has a fixed of shunt 0.02 ohms resistance. The coil resistance of a meter is 100 ohms, 1000 ohms, and a potential difference of a 500 millivolt is required to required across its full scale deflection. Under this condition, the current in the shunt would be dash ampere. Simple सा क्वेश्चन है, इसको घुमा के फिरा के पूछा गया। एक मूविंग कॉइल एमीटर है हमारे पास में, ठीक है।
ओके, और इसके अक्रॉस में शंट रेजिस्टेंस हमने कनेक्ट करके रखा है, वो काफ़ी कम वैल्यू का रहता है जिसका वैल्यू है zero point zero two ohms. Okay, और इस रेजिस्टेंस का वैल्यू गिवन है थाउजेंड, इस मीटर का वैल्यू गिवन है थाउजेंड ओम, ठीक है। पोटेंशियल डिफरेंस कितने हैं इसके अक्रॉस में, देखिए यहाँ पे पूछा गया and a potential difference of five hundred milli volt is required across its full scale deflection, ठीक है। Under this condition the current in the shunt would be what, current in the shunt पूछा गया है, ठीक है। तो यहाँ पे जो वी एम रहेगा वही हमारा वी एस एच का वैल्यू रहेगा, ठीक है। तो वी एम का वैल्यू जो मीटर का वोल्टेज रहेगा वो है हमारा फिफ्टीन हंड्रेड मिली वोल्ट, ठीक है। तो I S H का वैल्यू क्या रहेगा, देखिए इसमें I am कौन सा है, I am current ये है और ये I S H है, ठीक है, जो शंट में से करंट फ्लो है, ठीक है। और ये आर एस एच का वैल्यू ये ऑलरेडी गिवन है, ठीक है। तो I S H का वैल्यू क्या रहेगा, V M upon R S H, ठीक है। तो फाइव हंड्रेड मिली वोल्ट है, तो फाइव हंड्रेड मिली को कन्वर्ट करने के लिए into ten raise to power minus three से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, डिवाइडेड बाय ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो टू, ठीक है, ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो टू, करेक्ट। तो इस केस में हमारा I S H का वैल्यू आता है ट्वेंटी फाइव एम्पियर्स, ठीक है, it will be twenty five amperes. तो इस I S H में से जो करंट फ्लो हो जाए होने वाला है वो होगा हमारा ट्वेंटी फाइव एम्पियर्स। अब आपको एक चीज़ समझनी होगी कि जब भी हम लोग एमीटर का मीटर का रेंज एक्सटेंड करते हैं तो हम लोग लो वैल्यू ऑफ रेजिस्टेंस, ठीक है, वो हम लोग उसके शंट में कनेक्ट करते हैं, ठीक है। अगर हम लोग वोल्ट मीटर की रेंज एक्सटेंड करना चाहते हैं तो हम लोग मल्टीप्लायर यूज़ करते हैं जो हम लोग वोल्ट मीटर के सीरीज में कनेक्ट करते हैं और इसका रेजिस्टेंस वो काफ़ी हाई रहता है। ये दोनों कंडीशंस काफ़ी बार एग्जामिनेशन में पूछे जाते हैं, अभी मैं आपको बता रहा हूँ, हालांकि हम लोग काफ़ी बार इसके ऊपर डिस्कस कर चुके हैं। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। Then there is the last question of our session, which is question number twenty. A duplex lap wound armature is used in a six-pole D C machine with a six brush set, each spanning two commutator segments. There are seventy-two coils on a armature, each containing twelve turns. The flux per pole in the machine is point zero three nine Webers and the machine spins at a four hundred R P M. The induced E M F is what? काफ़ी सारे वैल्यूज गिवन है आपको। इंड्यूस्ड ई एम एफ कितना पूछा है, ई जी का आपको सिंपली वैल्यू पूछी गई है, वो उसका फॉर्मूला भी आपको बताएगा five P Z N upon sixty A, इसका ये फॉर्मूला रहता है, ठीक है। इस केस में आपको Z number of conductors find out करने रहते हैं। जेड क्या हो जाएगा, ठीक है, डुप्लेक्स लैप वाउंड है, टू इंटू कितने यहाँ पे सेवेंटी टू कॉइल्स हैं, ठीक है, मल्टीप्लाइड बाय हम लोग क्या करेंगे ट्वेल्व, जिसमें बारह टर्न्स है, इसके कारण हमारा टोटल नंबर ऑफ कंडक्टर्स आ जाएगा, वो है हमारा वन सेवन टू एट, ठीक है। ये जेड का वैल्यू आ गया, बाकी सारे वैल्यूज तो ऑलरेडी गिवन है हमारे पास में, हम लोग सारी वैल्यू सब्स्टिट्यूट सारे वैल्यू सब्स्टिट्यूट करते हैं। Let me change the colour so that you can understand it better, ठीक है। तो फाइव का वैल्यू कितना है, zero point zero three nine multiplied by one seven two eight multiplied by, ठीक है, यहाँ पे जेड का वैल्यू आ गया, एक ये हमारा जेड का वैल्यू था, करेक्ट, ठीक है। एन कितना है हमारे पास में, ठीक है, यहाँ पे फोर हंड्रेड आर पी एम का वैल्यू क्यों है, ठीक है, मल्टीप्लाइड बाय अब हमारे पास पोल्स का भी वैल्यू पता गया है, ठीक है। पोल्स का वैल्यू कितना है, सिक्स पोल्स, ठीक है, सिक्स पोल है, अपॉन सिक्सटी इंटू ए, ए का वैल्यू कितना है, twelve hundred turns, number of, देखिए on a armature each containing twelve turns will be twelve, ठीक है। तो इसको आप सॉल्व कर लेते हो अप्रोक्सीमेट टू ट्वेंटी फाइव वोल्ट आपका करेक्ट आंसर आ जाता है, ठीक है। अप्रोक्सीमेट पॉइंट देखिए zero point zero three nine को आप zero point zero four zero भी कन्वर्ट कर सकते हैं। इसका सिंप्लीफिकेशन का सेशन जो है ऑलरेडी मैंने बता दिया। अगर आपको इस टाइप के क्वेश्चंस को यहाँ पे सिंप्लीफिकेशन में दिक्कत जाती है तो इसके लिए भी मैंने एक सेशन बनाया है पर्टिकुलरली, वो आप जाके देख सकते हैं, उसके भी लिंक आपको मैं प्रोवाइड कर दूंगा, मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ लीजिएगा, ठीक है। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। सो गाइस ये थे हमारे twenty important questions of pgcil diploma training. हमारा फोर्थ सेशन था कॉन्सिक्यूटिव, जो मैंने आपको मॉक टेस्ट सजेस्ट किया उसको आप प्लीज़ अटेम्प्ट करिएगा। नेक्स्ट सेशन के लिए मैं आपको क्वेश्चन छोड़ के जा रहा हूँ, क्वेश्चन आप अच्छी तरीके से पढ़ के इसका करेक्ट आंसर हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करना होगा। आशा करता हूँ गाइस आपको आज का सेशन समझ में होगा। इस सेशन को आपके दोस्तों के साथ शेयर करेगा हमारे चैनल COACHIFY और Electrical Engineering MCQs पे यहाँ पे आप क्लिक करके सब्सक्राइब कर सकते हैं। जो मैंने आपको फिफ्टी नॉन टेक्निकल का जो सेशन मैंने बताया था आपका कल दोपहर तक अपलोड हो जाएगा हमारे चैनल COACHIFY पे। डिप्लोमा ट्रेनिंग के लिए काफ़ी ज़्यादा यूजफुल है, उसको आप अच्छी तरीके से देखना होगा। So guys thanks for watching this session, have a nice day.